जे महाकाल दोस्तो में रजत आप सभी का स्वागत करता हूँ आज जे डिभैन के एक नए एपीसोन में दोस्तो अपने 12 जोतिलिंगों के कथाओ का किस्सा जारी रखते हुए आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं भगवान सिप के 11 जोतिलिंग स्री रामे स्वरम जोतिलिंग क के बारे में तो विडियो के आखिर तक हमां सब चुड़े रहिए दोस्तों ये जोतिलिंग तामिललडू राज्य के रामनात्पूरंग नामगस्तान बे इस जोतिलिंग के विश्त में यह मंणनियत्या है कि इसकी स्ताफना शोयंग भगवान स्री राम के द्वारा स्ताफि बननीत है आये जानते हैं पूरानों में बननीत इसकी कथा के बारे में दोस्तों अगर हम इस जोतिलिंग के स्टापना के उपर विचार करें तो पुरानिक मानता के अनुसार जब भगवान स्री राम चंद्र जी लंका पर चड़ाई करने के लिए जा रहे थे तब इसी स्तान पर उन्होंने समुद्र के बालु से सिब्लिंग बना कर उसका पूजन किया था दोस्तों अश्ता भी कहा जाता है कि इस स्तान पर ठेयरकर भगवान राम जल्पी रहे थे कि आकास बानी हुई कि मेरी पुजा क्ये बिना ही जल्पीते हो इस बानी को सुनकर स्री राम ने बा तभी भुलेनात ने प्रस्निता के साथ ये बर भगवान राम को दे दिया। भगवान सीव ने लोक कल्यान के लिए जोतिलिंग के रूप में वहां निबास करने की सबकी प्रात्ना भी स्विकार कर ली। तभी इससे ये जोतिलिंग यहां भी राजमान है। दोस्तो अगर हमारे आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए।